मॉर्निंग, आप सबका इस Mathematics Professional के चैनल पे वेलकम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Class8 का चैप्टर 16, जो कि है Playing with numbers। तो क्या है Playing with numbers, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड एक्सरसाइज 16.1 करेंगे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। बहुत मज़ेदार है। मतलब क्या है, नंबरों से खेलना। अब तक हमने पिछली क्लासेस से लेकर अब तक नंबरों के बारे में पढ़ा है, उनको ऐड करना, माइनस करना, मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना। अब बारी है खेलने की। खेलने का मतलब है, जैसे अब तक अगर हम बात करें तो आपको ऐसे सम्स दिए होते थे, इनको हम जोड़ करते थे या इनको हम माइनस करते थे, ठीक है। अब इन्हीं कुछ रकमों की जगह पे वो हमें कोई भी लेटर दे सकती हैं, जैसे कि ये है, ठीक है जी। अब मैंने इस क्वेश्चन में लेटर सारे नहीं लिखे, नंबर नहीं लिखे, दो तीन जगह पे ए बी इंग्लिश के लेटर लिख दिए। अब हमने क्या करना है, हमारा काम है इन लेटर्स अंग्रेज़ी के जो लेटर हैं उनकी जगह पे हमने नंबर ढूंढ के लिखने हैं। मतलब अगर मैं कहूँ तो हमारा काम सिर्फ इन ए बी का वैल्यू पता करना है, जो यहाँ पे भर के इस सिचुएशन, इस कंडीशन को पूरा सेटिस्फाई कर सके, फिट हो सके। तो खेलने का मतलब क्या है कि इसको पता करने का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जैसे Math में फॉर्मूलाज होते हैं, इनको पता करने का कोई फॉर्मूला नहीं है। सिर्फ बार बार 1 से लेकर 9 तक की गिनती को हमें भरना पड़ेगा। जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 है। अब ए और ए की जगह पहले मैं एक इंग्लिश का लेटर अंग्रेज़ी अक्षर ले लूँगी, तो उसकी जगह पर 1 2 3 से को जो भी कंडीशन सेट आते हैं मुझे बार बार भर के पता चलेगा। तो भर के हम एक वेरिएबल का पता कर लेंगे, फिर दूसरे वेरिएबल का, ठीक है, मतलब पहले ए का फिर बी का। तो इसका मतलब है कि इन नंबरों से खेलना कि कौन सा फिट आ रहा है, बार बार भर के देखना, फिर कौन सा चेक करना, फिर कौन सा फिट आ रहा है उसको सही चूज़ करना, ठीक है जी। ये है अल्टीमेटली आज का हमारा एजेंडा। क्या एजेंडा है, हमने इन लेटर इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स के Values ढूंढनी है और ये दो तरीके से आपके सामने आएंगी, एक प्लस के क्वेश्चंस के रूप में और एक इस तरह मल्टीप्लाई के रूप में आएंगी।
ठीक है जी, एक मल्टीप्लाई क्वेश्चन के रूप में आएगा और एक प्लस के रूप में, इसके अलावा माइनस और डिवाइड के रूप में नहीं आएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज Ex16.1। करना क्या है हमने वो हमें समझ आ गया। ठीक है, तो क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है three A two five, three A two five plus नीचे है बी टू। अब इसमें इंग्लिश के कौन-कौन से लेटर दिए हैं, ए दिया है, बी दिया है। अब हमने इनकी वैल्यू ढूंढनी है, ए की वैल्यू क्या आएगी और बी की वैल्यू क्या आएगी। ठीक है, गिनती कौन सी, एक से लेकर नौ तक के बीच में ही हमने ढूंढना है। ठीक है, अब दो तरीके हैं, क्या ए की जगह पहले मैं एक भरूं, दो भरूं, तीन भरूं, देखूं कैसे सेटिस्फाई हो रहा है, या फिर अगर मैं थोड़ा सा एक मिनट इसको करने से पहले दिमाग में सोचूं, क्या सोचूं कि ए प्लस का निशान है, प्लस करना है, ए में प्लस पाँच करने पे दो आए, तो ऐसा कौन सा लेटर है एक से नौ तक कि जिसमें पाँच जोड़ करूं तो दो आएगा। अब किसी में भी पाँच जोड़ने में दो तो आएगा नहीं, इसका मतलब यहाँ पे दो नहीं बारह है, दो नीचे लिख दिया गया, ये एक था वो ऊपर आंसर ले लिया गया। ठीक है, तो अब किस नंबर में पाँच जोड़ने पे बारह आता है, एक में पाँच जोड़ने पे दो बारह आता है, नहीं, दो में पाँच जोड़ने पर बारह, दो को पाँच जोड़ करूँ सेवन, तीन में पाँच जोड़ करूँ चार, सॉरी आठ, ठीक है, चार में पाँच जोड़ूँ नौ, तो इस तरह करते करते किस में पाँच जोड़ने पर बारह आएगा, सात पे, तो इसका मतलब सात और पाँच क्या होते हैं बारह, दो नीचे एक ऊपर। अब तीन और एक कितने हो गए चार, चार और ये दो कितने हो गए छः, तो इसका मतलब बी की वैल्यू क्या होगी छः, तो इसका मतलब ए की वैल्यू सात, बी की वैल्यू छः, तो ये मेरा आंसर आ गया। ठीक है, समझ आई बात। इस तरह हमने values hit and trial method से पता करनी है, इसको कहते हैं hit and trial method. Hit and trial method की भरो और ट्राई करो, जो निशाना लग गया, जो फिट कर गया वो आपका आंसर, वरना दूसरे पर चले जाओ। ठीक है, तो चलिए अब ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, four A nine eight plus C B three ये है। अब ये भी पहले जैसा है, किसमें आठ जोड़ूं कि तीन तो आएगा नहीं, इसका मतलब यहाँ पे मेरे पास तेरह होगा, तीन नीचे लिखा एक ऊपर हासिल हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे पहले देख लूँ, नौ और एक दस, दस और चार तेरह, तो ये आंसर तो आ गया। बी की वैल्यू तीन आ गई, सी की वैल्यू मेरे पास एक आ गई। अब बचा ए, किसमें आठ जोड़ने पर तेरह आएगा, पाँच, पाँच और आठ कितने होते हैं तेरह। पहले मैं एक से शुरू कर लूँ अगर आपको मुश्किल आती है, एक और आठ नौ, दो और आठ दस, तीन और आठ ग्यारह, चार और आठ बारह, पाँच और आठ तेरह। तो इसका मतलब ए की वैल्यू कितनी हो गई? पाँच। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए पाँच है, बी तीन है, सी कितना है? एक है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन कर लेते हैं अब आगे। ये है मल्टीप्लाई का। अभी तक जो हमने दोनों क्वेश्चन किए वो प्लस के थे, ये मल्टीप्लाई का है। तो देखें अब कहता है ए ए ए, मतलब किसी भी एक अल्फ़ाबेट को जितनी बार मर्जी लिखा हो पर वैल्यू एक ही रखनी है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे वैल्यू दो रखी तो यहाँ पे भी दो ही होगी, यहाँ पे भी दो होगी। तो दो भर के क्या ये सेटिंग आ रही है कि दो को दो से मल्टीप्लाई करने पर चार होता है, तो यहाँ पे दो तो आ ही नहीं सकता। तो इसका मतलब मेरी ये जो वैल्यू मैंने पुट की है वो गलत है। ठीक है, तो इसका मतलब इसकी जगह अब कोई और वैल्यू भरनी पड़ेगी। ये सिचुएशन को ये हमारे क्वेश्चन में फिट नहीं बैठ रही। ठीक है, तो अब और देखते हैं। तो अब थ्री देखूं, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? नाइन, तो वो भी नहीं ठीक हो रहा। फोर को फोर से मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? सिक्सटीन, वो भी नहीं ठीक हो रहा। फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करूं, अगर मैं अब देखूं यहाँ पे देखते हैं, तो अगर मैं देखूं फाइव को, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करूं तो आंसर ट्वेंटी फाइव आता है। तो ये सेटिंग हो रही है, ऊपर भी फाइव, नीचे भी फाइव, नीचे भी फाइव। तो इसका मतलब यहाँ पे एक बार ए को फाइव पर पुट करूं तो ये आ गया। ऊपर ट्वेंटी फाइव, फाइव और वन, फाइव, फाइव में दो ऐड के सेवन, तो यहाँ पे सेवन आना चाहिए था पर हमारा नाइन आ रहा है। तो इसका मतलब ए की फाइव वैल्यू नहीं भर सकते, ये मेरी वैल्यू यहाँ पे क्या है, गलत है। इरेज कर दूंगी। फिर आगे चलते हैं, फाइव से आगे क्या आएगा, सिक्स, सिक्स आएगा। तो चलिए अब सिक्स भर के देख लेते हैं। सिक्स सिक्स सिक्स, सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई किया थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स तो नीचे लिख दिया, थ्री ऊपर, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स में तीन ऐड के नाइन, तो ये अब सही आ गया। तो इसका मतलब ए की वैल्यू यहाँ पे की क्या है, सिक्स है। तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, इस तरह हमने भर भर के देखने और इसका कोई पर्टिकुलर मेथड फॉर्मूला नहीं है। चलिए अब आगे कर लेते हैं क्वेश्चंस। अब बाकी क्वेश्चंस प्रैक्टिस है, हम कोशिश करेंगे सारे क्वेश्चंस करने की, अगर कोई रह गया तो आपने करनी है। ठीक है, क्योंकि maths में कोई भी चीज़ को अगर सीखनी है तो प्रैक्टिस ज़रूरी है। कहते हैं ना, practice makes a man perfect, इसीलिए प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। प्रैक्टिस से ही हम हर चीज़ को परफेक्शन में धारण कर सकते हैं। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन में देखते हैं, बी में सेवन ऐड करो ए आएगा। अब एक बात यहाँ पे और सीखने वाली है, फोकस करने वाली है, क्या ये देखो यहाँ पे बी है, यहाँ पे ए है, मतलब एक ही लाइन में मेरे पास दो लेटर्स हैं। अब इसको पता करना मुश्किल है। अगर मैं इससे अगली लाइन में चलूँ, वहाँ पे ए की लेटर है ए, बाकी दोनों पता किए हुए हैं, तो हमने पहले उस लाइन को छेड़ना है, उस लाइन को, उस लाइन में जाना है जिस लाइन में मेरे पास एक इंग्लिश का वेरिएबल होगा, लेटर होगा। जैसे इस लाइन में एक इंग्लिश का लेटर है ना, तो इसमें पहले मैं इसी को छेड़ूंगी, इसी को ढूंढूंगी। जब ये पता चल गया फिर दूसरी लाइन में आऊँगी, उसमें एक तो पता ही होगा, दूसरा पता चल जाएगा। जैसे अब यहाँ पे है, ए में तीन जोड़ो छः आएगा, तो किस में तीन जोड़ने पर छः आएगा? या तो ए की जगह मैं दो लिखूं या तीन लिखूं। अगर ए की जगह तीन लिखती हूँ तो तीन प्लस तीन छः, ठीक है। अगर ए की जगह मैं दो लिखती हूँ तो दो और तीन पाँच हुए, तो इसका मतलब एक आंसर लेना पड़ेगा तभी छः बनेगा। तो हमेशा याद रखो, ये बात ध्यान से सुनने वाली है कि जब भी हमने इधर दूसरी लाइन में जाना है, दहाई वाली लाइन में जाना है, टेंस वाली लाइन में जाना है, तो ज़्यादातर हालातों में एक ऊपर हासिल होता ही होता है। कम से कम एक हासिल तो ज़रूर होता है, एक से ज़्यादा हो वो बाद में पता चल जाता है, ठीक है। तो हमने एक तो हासिल मान के ही चलना है। तो अगर मैं यहाँ पे एक हासिल मान के चलूँ तो मेरी ए की वैल्यू यहाँ पे क्या आ गई, दो आ गई, दो और प्लस तीन और पाँच, ठीक है जी। तो इसका मतलब ए दो आ गया, तो यहाँ पे भी ये दो हो गया। तो अब सात में क्या ऐड करूँ, दो आएगा, दो मतलब बारह आएगा, एक ऊपर हासिल भी लिया है। तो अगर बी की वैल्यू मैं पाँच भरूँ, सात और पाँच बारह, तो इसका मतलब मेरा बी कितना आ गया, पाँच, और ए कितना आ गया, दो, तो ये आंसर हो गया, ठीक है जी। अब ये फिफ्थ क्वेश्चन कर लेते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है A B three into C A B, ठीक है। अब देखो, कहता बी को थ्री से मल्टीप्लाई करने पर आंसर बी आए, किस रकम को थ्री से मल्टीप्लाई करने पर वही आएगा? अगर मैं ज़ीरो भरूं, ज़ीरो को थ्री से मल्टीप्लाई करूं ज़ीरो आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। एक करूं वन, अगर मैं यहाँ पे वन भरूं, एक को तीन से मल्टीप्लाई करूं तो तीन आएगा, एक तो नहीं आएगा, जबकि हमें जो भरना उसी उत्तर चाहिए, तो इसका मतलब यहाँ पे एक मेरा नहीं चल सकता। और आगे चलूँ, दो को भरूँ, दो को तीन से मल्टीप्लाई करूँ तो नीचे आंसर छः आएगा, हमें तो दो ही चाहिए, तो इसका मतलब ये भी दो वाली कंडीशन भी नहीं सेटिस्फाई हो रही। आगे तीन भी नहीं हो रही, तो ये, और कौन सी हो रही है, पाँच हो रही है। कैसे, पाँच यहाँ पे भरूँ, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो इसका मतलब पाँच नीचे आ रहा है, ठीक है। अगर मैंने मान लीजिए ये भर दिया तो पाँच यहाँ पे भर दिया तो एक ऊपर चला गया, ठीक है। अब पंद्रह आया, पाँच नीचे एक हांसल। अब ए की जगह क्या भरूं, थ्री ए ज़ा डैश इंटू वन आ जाए। अब जो यहाँ पे ए भरना है वही नीचे भरना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे वन भरूं, तीन एक ज़ा तीन, तीन और एक चार, ये डबल चाहिए तो इसका मतलब ये सेट नहीं हो रहा। अगर यहाँ पे मैं पाँच भरूँ, ए की जगह पाँच भरूँ तो तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, जबकि हमें तो यहाँ पे पाँच चाहिए, तो इसका मतलब ज़ीरो से सेटिस्फाई करनी पड़ेगी, ये पाँच वाली हमारी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही। तो देखा हमने कैसे भर भर के चेक किया है। तो अब मैं बी को क्या लेने जा रही हूँ, अब मैं बी को यहाँ पे लेने जा रही हूँ थ्री ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो थ्री ज़ा ज़ीरो, ठीक है। अब थ्री को डैश से मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, अब यहाँ पे पाँच भरेंगे, तीन पाँच पंद्रह, तो ये आंसर हो गया। ए मेरा पाँच हो गया, बी मेरा ज़ीरो हो गया, सी मेरा एक हो गया, सेटिस्फाई हो गई, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन पे। ए बी सिक्स, आगे आ गया बी बी बी। अब यहाँ पे भी देखो ऊपर और नीचे वाला सेम है, तो ज़ीरो भर के देखते हैं सबसे पहले, क्योंकि पिछले क्वेश्चन में भी बी बी था, हमारी ज़ीरो से सेटिंग आई थी, कंडीशन फिट हो गई थी, तो यहाँ पे भी ज़ीरो ही भर के देखते हैं। यहाँ पे ज़ीरो भरा, सिक्स ज़ीरो ज़ा ज़ीरो। अब सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करने पर भी यहाँ पे भी मेरे पास क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए, यही देखना हमने, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, सेवन्थ क्वेश्चन करना ना हमने, नहीं हमारा सिक्स क्वेश्चन हो गया, नहीं सिक्स नहीं हुआ। चलिए हम यहाँ पे सेवन करने लग गए पर हमारा सिक्स नहीं हुआ। अच्छा देखो, अगर अब मैं यहाँ पे ज़ीरो देखूँ, ज़ीरो भर दिया तो ये तो सारे आंसर ज़ीरो ज़ीरो हो जाएंगे, तो इसका मतलब यहाँ पे ये कंडीशन सेट नहीं कर रही, तो इसका मतलब ये ज़ीरो यहाँ पे नहीं आ सकता। उस क्वेश्चन में ज़ीरो आ सकता था, इसमें नहीं आ सकता। तो और देख चलते हैं, अब और कौन से नंबर है कि जिसको मल्टीप्लाई करने पर वही आता है, फाइव, ठीक है। छः सिक्स फाइव ज़ा क्या हो गया, थर्टी, तो वो भी यहाँ पे नहीं आ रहा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे भरूँ जब सिक्स फाइव जा क्या आ गया थर्टी, तो ज़ीरो आ रहा है, वो भी नहीं सेटिंग हो रही। और देखूँ फिर कौन सा भरूँ, अगर मैं देखूँ फोर भरूँ, फोर भर के देखती हूँ, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे चार आ गया, दो ऊपर आ गया। अब यहाँ पे भी हमारी बी की वैल्यू चार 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 ही चाहिए, जहाँ पे एक बार बी चार भरा है तो जहाँ जहाँ बी है वहाँ वहाँ हमें चार ही रखना है, इसलिए मैंने चार चार पहले ही भर दिया। अब सिर्फ चेक करना है कि ये सेटिस्फाई हो रही है। छः को किससे मल्टीप्लाई करूं और उसमें दो जोड़ने पर चौंतालीस आ जाए, तो सिक्स सेवन ज़ा क्या होता है फोर्टी टू, है ना, बयालीस, बयालीस में दो ऐड करूंगी तो चौंतालीस आ जाएगा, तो इसका मतलब ए की वैल्यू मेरे पास कितनी है, सेवन है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगी ए मेरा हो गया सेवन, बी मेरा हो गया फोर, ठीक है जी। अब मेरा ये रह गया था सिक्स, वो कर लेती हूँ, A B five into C A B, यहाँ पे फिर से पहले ज़ीरो ही भर के देखते हैं, तो फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो। अब फाइव को किससे मल्टीप्लाई करूँ ए आए तो वो फाइव है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये आंसर हो गया। ए मेरा पाँच आ गया, बी मेरा ज़ीरो आ गया, सी मेरा आ गया दो। ठीक है जी, तो चलिए अब सेवन्थ भी हो गया। अब बारी है एट्थ क्वेश्चन की। मुझे पूरा विश्वास आपको सारी बातें समझ आ रही हैं, फिर भी नहीं समझ आ रही तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। ठीक है, वैसे बहुत इजी है। फंडा क्या है, हमने इंग्लिश के वेरिएबल्स यानी कि अंग्रेज़ी अक्षरों के नंबर वहाँ पे Values पता करनी है कि ज़ीरो से लेकर नौ में से कौन सा नंबर भर सकती हैं। वो कैसे पता करना है, भर भर के देखना है। अगर प्लस है तो प्लस प्लस लगा के देखो किसमें जोड़ के इतना आएगा, अगर मल्टीप्लाई है तो ट्रिक है बस। जैसे आप प्रैक्टिस करोगे वैसे ही आपकी चीज़ें ज़्यादा दिमाग में क्लियर होती जाएंगी और जब क्वेश्चन आएगा तो आपको इंस्टेंटली वो बात आ जाएगी कि अच्छा यहाँ पे ये कंडीशन है, देख के ही पता चल जाता है प्रैक्टिस से कि अच्छा बी भी है तो इसका मतलब यहाँ पे बी की वैल्यू या ज़ीरो भरें या पाँच भरें। ठीक है, क्योंकि वो ही सेम देती हैं। अब यहाँ पे है एक में कितना प्लस है ना, एक में मैं कितना जोड़ूं कि मेरे पास ज़ीरो आ जाए, तो दस बनता है, इसका मतलब ज़ीरो एक एक ऊपर, तो इसका मतलब बी की वैल्यू क्या होगी नौ, नौ और एक जोड़ूंगी दस आ जाएगा, तो एक और एक तो दो हो गया। अब यहाँ पे क्या बी की जगह नौ, तो यहाँ पे नौ तो मैंने लिख दिया। अब नौ कैसे बनेगा, दो तो है, दो में और ऐड क्या करूँ कि नौ बन जाए सेवन, तो इसका मतलब ए कितना हो गया सेवन, बी कितना हो गया नाइन। ठीक है जी, नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, टू ए बी। अब ये थ्री डिजिट है, अभी तक हमने सिर्फ टू डिजिट वाले किए थे जिसमें दो दो थी, इकाई दहाई यानी कि वंस एंड टेंस। अब बारी है थ्री डिजिट की, इकाई दहाई सैकड़ा, वंस टेंस हंड्रेड। ठीक है, तो वो भी कर लेते हैं। तो ये है वन बी वन एट। अब देखो इसमें दो इंग्लिश वेरिएबल है, इसको हम बाद में छेड़ेंगे, इसमें भी दो हैं, इसको भी बाद में, तो इसका मतलब इसको हम छेड़ सकते हैं, इसी से ही सबसे पहले हम पता करेंगे। तो किसमें एक जोड़ूं कि आठ आ जाए, पहले मैं ये लाइंस आपको कंफ्यूज ना करे तो ये कर लेते हैं। अब इसका कलर भी चेंज कर लेती हूँ, ब्लू ले लेती हूँ। ठीक है जी, तो चलिए अब किसमें एक जोड़ूं कि आठ आ जाए, सात, सात में एक जोड़ूंगी आठ आ गया। अब जहाँ जहाँ बी है वहाँ वहाँ मैंने सेवन लिख दिया। ठीक है, अब किसमें सात जोड़ने पे एक आ जाए, एक तो होगा नहीं, मतलब ग्यारह होगा, तो इसका मतलब एक यहाँ पे एक हांसल है, तो दो और एक तीन, तीन में कितना जोड़ूं कि सात आ जाए, चार। ठीक है, तो यहाँ पे ए चार था, यहाँ पे भी चार हो गया। तो अब यह सारी वैल्यू सेटिंग हो गई, देखो चेक करके सात और एक आठ, चार और सात ग्यारह, एक हांसल, चार और तीन सात, तो सारी सेटिंग हो गई। तो इसका मतलब ए की वैल्यू चार, बी की वैल्यू सेवन। ठीक है, तो बारी अब लास्ट क्वेश्चन की।
नाइन्थ हो गया। अब बारी है हमारे लास्ट क्वेश्चन की, वो भी थ्री डिजिट नंबर है। इसके बाद हमारी ये एक्सरसाइज क्या हो जाएगी, ख़त्म। डिंग डिंग डिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब ये लास्ट क्वेश्चन। अब देखो ध्यान से, अच्छा आप देखो और मुझे बताओ। हम्म, बिल्कुल सही जवाब। बच्चे ने कहा कि इसमें दो है तो इसको हम नहीं छेड़ेंगे, इसमें एक है, या तो इसको छेड़ो या इसमें छेड़ सकते हैं क्योंकि इसमें भी एक है। इसमें क्या है, इसमें हमें एक, देखो अगर मैं छः और एक सात जोड़ूं तो या तो सात बनेगा, या फिर मैंने क्या कहा था कि इकाई, दहाई और सैकड़ों में एक हासिल मान के कम से कम ज़रूर चलना है। तो छः और दो आठ हो गए, तो इसका मतलब एक बार मैं आठ मान के चल रही हूँ कि ए की वैल्यू मेरे पास कितनी होगी, आठ होगी, ठीक है। अगर गलत हुआ तो फिर हम आंसर काट देंगे, ठीक है। तो ए को एक बार मैं आठ मान के चल रही हूँ, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ मैंने आठ लिख दिया। अब यहाँ पे देखूँ आठ और दो दस, ठीक बैठ रहा है ना, ज़ीरो नीचे एक, तो ये सेट बैठ रहा है। अब आठ में कितना जोड़ूँ कि नौ आएगा, एक, तो अब ये सेटिंग हो गई, तो इसका मतलब ए कितना हो गया आठ, बी कितना हो गया एक, तो ये मेरा आंसर आ गया, ठीक है जी। तो ये थी हमारी एक्सरसाइज 16.1 Playing with numbers. क्या किया हमने, हमने इंग्लिश के जो अल्फ़ाबेट्स थे उनकी जगह पे कौन से नंबर फिट होंगे, उनको कौन सी Values असाइन की जाएंगी, यही ढूंढा। कैसे ढूंढा? एक method hit and trial method. क्या मेथड है? ज़ीरो से लेकर नौ के बीच में बार बार एक बी की जगह भरी जाना है, जैसे जैसे कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है वो नंबर अल्टीमेट उसको भर देना, उसका जवाब वही होगा, ठीक है जी। मुझे पूरा विश्वास आपको समझ आ गया होगा। फिर भी एक परसेंट अगर आपको कुछ नहीं समझ आया तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और हाँ अगर आपको कोई प्रॉब्लम हुई तो उसके बारे में भी बताएगा, ठीक है जी। और हाँ, जाने से पहले प्लीज़ इस चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और इस वीडियो को लाइक एंड SHARE करना मत भूलिएगा। Thank you, have a nice day.